हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shiv coaching classes पर स्वागत है। class-12 physics NCERT में चैप्टर सेकेंड में, चैप्टर सेकेंड है आपका विद्युत विभव तथा धारिता। इस चैप्टर में हम आज देखने वाले हैं वैद्युत विभव किसे कहते हैं, कुछ बेसिक चीजें, फैक्ट और इसका परिभाषा, मात्रक विमीय सूत्र और इसकी जो प्रकृति है कैसी होती है। साथ में देखेंगे कि विद्युत विभव कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं स्थिर वैद्युत विभव की परिभाषा, और परिभाषा के पहले कुछ बेसिक चीजें। देखिए, आपके पास दो बर्तन हैं, दो पात्र हैं, दोनों पात्र में जल भरा हुआ है, एक में अधिक जल भरा हुआ है और दूसरे में कम जल भरा हुआ है, है ना। यदि इन दोनों पात्रों को जोड़ दिया जाए तो आप देखेंगे जो द्रव है, जो जल है, वो अधिक पात्र, अधिक द्रव वाले पात्र से कम द्रव वाले पात्र की ओर प्रवाहित होगा। कभी भी आप नहीं देखेंगे कि कम द्रव वाले पात्र से अधिक द्रव वाले की ओर पात्र की ओर द्रव का प्रवाह हो, कभी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जिस पर द्रव अधिक भरा हुआ है, जिस पर जल अधिक भरा हुआ है, उसका दाब अधिक है, और जिस पर द्रव कम भरा हुआ है उसका दाब कम है। हमेशा जो द्रव या जल है अधिक दाब से निम्न दाब की ओर प्रवाहित होता है। इस कारण से अधिक जल भरे हुए पात्र में से जल जो है कम जल भरे हुए पात्र की ओर प्रवाहित होता है। इसमें एक चीज ज्ञान मिलता हमें, प्रवाह की दर। यहाँ जल प्रवाह हो रहा है। इसी प्रकार यदि हम मान के चलते हैं कि आपके पास एक धनावेश से आवेशित है और एक अनावेशित है, तब इनमें इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होगा, तब इनमें इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होगा, और इलेक्ट्रॉन का प्रवाह तब तक होगा जब तक कि इनमें दोनों में आवेश समान ना हो जाए। इलेक्ट्रॉन का प्रवाह इधर क्यों हो रहा है? सबसे बड़ा चीज आपको यहां पर ज्ञान सीखने को मिलेगा कि ये ए है और ये बी है, और मैंने कह दिया कि जो ए है ये आवेशित है, क्या है? आवेशित है, और जो बी है वो अनावेशित है। अनावेशित स्टूडेंट मतलब इस पर कोई आवेश नहीं है। तो इलेक्ट्रॉन का जो प्रवाह होगा वो बी से ए की ओर होगा। अब आप लोग कहोगे जब इसमें कोई आवेशित है, मतलब आवेशित है ही नहीं, तो कैसे ए की ओर होगा? आपके मन में डाउट हो रहा होगा। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ये धनी है, धनी है मतलब कहीं ना कहीं वो इलेक्ट्रॉन त्याग दिया है, तो इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, इसलिए जो ए के पास इलेक्ट्रॉन की कमी को पूरा करने के लिए बी से इलेक्ट्रॉन ए की ओर आएगा। ध्यान रखिएगा, हमेशा जो है उच्च से निम्न की ओर, उच्च से निम्न की ओर हमेशा जो है इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होगा। जिसके पास अधिक इलेक्ट्रॉन होगा वही इलेक्ट्रॉन देगा, जिसके पास कम होगा वो क्या करेगा, लेगा। तो यहां पर ये जो धनात्मक आवेश रख रहा है, मतलब किसी ना किसी को इलेक्ट्रॉन दे के रखा है, समझ रहे हैं, इस कारण इसके पास कमी है, इसलिए इलेक्ट्रॉन का जो प्रवाह की दर है वो बी से ए की ओर होगी, है ना, और ये आवेशित हो जाएगा। कहने का मतलब एक आवेशित है और इसके संपर्क में अनावेशित लाया गया, तो इसके कारण ये भी क्या हो जाता है, आवेशित हो जाता है। क्यों आवेशित हुआ?
क्योंकि जब ये इलेक्ट्रॉन इसको देने लगा तो ये ऋणात्मक हो जाएगा, क्योंकि ये देने लगा है। समझ रहे ना बात को? तो यदि ये पॉजिटिव है तो जब ये इलेक्ट्रॉन देगा तो ये क्या हो जाएगा? निगेटिव हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, समझ लीजिएगा। तो कहने का मतलब जब कोई आपके पास आवेशित चालक है और उसके पास अनावेशित चालक लाया जाता है, अनावेशित चालक लाया जाता है स्टूडेंट, तो इलेक्ट्रॉन की प्रवाह होने लगती है और जब तक होती है जब तक कि उस दोनों में आवेश समान ना हो जाए। आवेश दोनों में समान होने के बाद इलेक्ट्रॉन का प्रवाह रुक जाता है। अर्थात किसी चालक का जो विद्युत विभव है उसकी वह विद्युत अवस्था है जो उसे किसी अन्य चालक से जोड़ने पर आवेश प्रवाह की दिशा बताती है। कहने का मतलब आवेश प्रवाह की दिशा को बताने वाली चीज ही क्या कहलाती है? विद्युत विभव कहलाती है। अब इसको एक मॉडर्न परिभाषा दे दिया गया कि आवेश जैसे यहां से यहां तक आ रहा है, अर्थात इलेक्ट्रॉन का प्रवाह हो रहा है, यहां पर इलेक्ट्रॉन आ रहा है ना बी से ए तक, और यदि हम मान लें, हमें नहीं पता कि कहां से आ रहा, तो मान लेते हैं अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक, है ना, एकांक आवेश को लाने में जो किया गया कार्य है वही विद्युत विभव कहलाता है। समझ रहे हैं? परिभाषा यही है जो मैं बता रहा हूं आपको कि एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक ला रहे हैं, विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक ला रहे हैं और उसको लाने में जितना कार्य करना पड़ेगा उसे कहते हैं विद्युत विभव। मैंने आपको बताया कि जो आवेश प्रवाह है यही विद्युत विभव कहलाता है। जैसे यहां पर मैंने ए और बी, एक ए आवेशित चालक लिया, बी अनावेशित चालक लिया, तो इस पे इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होने लगा, है ना। इलेक्ट्रॉन के प्रवाह से आवेश का प्रवाह हो रहा है। कहने का मतलब ये भी अनावेशित था तो ऋणावेशित हो गया, समझ रहे हैं ना। तो इसमें आवेश का प्रवाह हुआ और आवेश की दिशा को ही विद्युत विभव बतलाती है, समझ रहे हैं ना। तो इससे निष्कर्ष निकला कि हमें नहीं पता कि एक हमारे पास चालक है और हम कहां से ला रहे हैं, तो अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो किया गया कार्य होता है, किसी आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो किया गया कार्य होता है वही कहलाता है वैद्युत विभव। यहां पर देखें परिभाषा, एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जितना कार्य करना पड़ता है उसे उस बिंदु का वैद्युत विभव कहते हैं। इसे भी से प्रदर्शित करते हैं। माना मान के चलते परीक्षण आवेश Q0 है, जिसको हम अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक ला रहे हैं, तब जो किया गया कार्य होगा, समझ रहे हैं ना, वो क्या कहलाएगा? विद्युत विभव, जिसकी परिभाषा है एकांक आवेश को लाने में जितना कार्य करना पड़ेगा उससे क्या कहेंगे? विभव कहेंगे। तो V बराबर W अपान Q0। हमने परीक्षण आवेश माना है Q, है ना, Q0, इसलिए हमने यहां पर लिखा। अब इस फार्मूले से आप परिभाषा बनाओ, इस फार्मूले से परिभाषा बनाओ कि एकांक आवेश को, एकांक आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र तक, है ना, या विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है W, वही कहलाता है विद्युत विभव।
अब कार्य का मात्रक क्या होता है? जूल, और आवेश का मात्रक होता है कूलाम। तो यदि मैं कह दूं कि इसका मात्रक बताइए एसआई पद्धति में, तो आप बता सकते हैं। वैसे तो विभव का मात्रक वोल्ट होता है, लेकिन आप एक और मात्रक बता सकते हैं, जूल प्रति कूलाम। जूल प्रति कूलाम आप बता सकते हैं। क्लियर है ना? तो दो इस प्रकार से मात्रक यदि आ जाए एसआई पद्धति मात्रक तो वोल्ट होता है, लेकिन एक और मात्रक होता है, देखिए कार्य का मात्रक जूल है ना, और आवेश का मात्रक कूलाम, तो जूल प्रति कूलाम होता है। क्लियर? तो ये चीज आपको याद रखना है। अब आपको विमीय सूत्र निकालना है, विमीय सूत्र फाइंड करना है। ठीक है, तो विमीय सूत्र कैसे निकालेंगे? कार्य का विमीय सूत्र और आवेश का विमीय सूत्र दोनों का डिवाइड करेंगे। तो चलिए हम आपको बता देते हैं, पूरा विधिवत बता देंगे ताकि आप लोगों को निकालना कठिन ना लगे। ठीक है, तो जैसे आपने देखा विभव भी बराबर क्या देखा आपने, कार्य बटे जो आवेश है, आवेश। ठीक है, देखिए कार्य क्या कहलाता है, बल गुणे दूरी, बल गुणे दूरी, और ये जो आवेश है वो धारा गुणे समय है, धारा गुणे समय। ठीक है, धारा गुणे समय। अब आगे देखिए, बल बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुणे त्वरण, द्रव्यमान गुणे त्वरण, और एक दूरी है ही है, और नीचे आपके पास है धारा, तो धारा गुणे समय। चलिए अब यहां पर द्रव्यमान है तो द्रव्यमान तो मूल अवस्था में है आपकी। त्वरण का क्या होता है, वेग बटे समय, और वेग का दूरी बटे समय है ना, दूरी बटे समय। तो एक वेग बटे समय का आया समय और एक दूरी बटे समय है ना, समझिएगा। वेग बटे समय तो एक समय हो गया, फिर वेग का दूरी बटे समय तो दो समय हो गया, गुणे दूरी। और नीचे क्या था स्टूडेंट, आपके पास धारा गुणे समय ऑलरेडी पहले से है। तो कुल मिलाकर यदि देखा जाए द्रव्यमान कितने हैं, एक है, दूरी कितना है तो एक और एक कितना हो गया दो, एल स्क्वायर। समय कितना है तीन, ऊपर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, धारा एम्पियर ऊपर जाएगा माइनस में हो जाएगा। ये आपका आ गया विमीय सूत्र। पूरा विमीय सूत्र निकालना सीखें। कार्य बराबर बल गुणे दूरी, बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण हो गया आपका, ठीक है, और दूरी ऑलरेडी पहले से था, त्वरण बराबर वेग वेग बटे समय, और फिर वेग बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, तो इसलिए दूरी बटे समय स्क्वायर मैंने कर दिया, दूरी से दूरी दो इस दूरी है, है ना, तो यहाँ एल स्क्वायर हो गया, और धारा गुणे समय है तो समय तीन हो गए। तो इस प्रकार से आप विमीय सूत्र भी निकाल सकते हैं। तो ये विमीय सूत्र हो गया, आशा करता हूं बन जाएगा। अब यदि प्रकृति की बात की जाए तो इसकी प्रकृति कैसी है, तो अदिश राशि है, जो आपका विभव है अदिश राशि है। याद रखिएगा, यदि आ जाए कि विभव कौन सी राशि है तो अदिश राशि है। इस, इसका कारण क्या है, क्योंकि विभव जो है किया गया कार्य ही विभव कहलाता है, और कार्य क्या है, अदिश राशि, इसलिए विभव भी क्या है, एक अदिश राशि है।
यहां पर आपको विभव के प्रकार दो प्रकार पढ़ने हैं, एक तो धनात्मक विभव और एक ऋणात्मक विभव। थोड़ा सा सिंपल सा परिभाषा समझ लेना है कि जब एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में वैद्युत बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ता है, विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा किसके, वैद्युत बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा, तो धनात्मक विभव कहलाएगा। ठीक है, लेकिन जब वैद्युत बल द्वारा ही कार्य किया जाएगा तो वो ऋणात्मक विभव कहलाएगा। बस इतना ही डिफरेंस है कि जब एकांक धनावेश को जब अनंत से हम विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक ला रहे हैं, तब यदि वैद्युत बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ रहा है तो उसे हम कहेंगे धनात्मक विभव, लेकिन वहां पर जो कार्य है वो वैद्युत बल द्वारा किया जा रहा है तब वो कहलाएगा ऋणात्मक विभव। जब एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में वैद्युत बल द्वारा कार्य किया जाता है तो इस बिंदु का विभव जो होता है ऋणात्मक कहलाता है। क्लियर? तो चीजें समझ गए। देखिए बेसिक कंसेप्ट क्लियर कीजिए। मैं यही चाहता हूं कि आप लोगों का बेसिक पहले कम स्ट्रांग हो जाए ताकि आप लोगों को आगे चलकर प्रॉब्लम ना हो। और क्रम से देखिए, वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको, है ना, चैप्टर बाय चैप्टर आप देखें, अच्छे से पढ़ाई करें। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही छोटा सा टॉपिक है, इसके बाद क्रम से आपको मिलता रहेगा। चलते स्टूडेंट, फिर मिलते हैं अगले वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।